श् curious नॉर्मली जो बच्चा होता है कोई श्टुडेंट जो अभी ट्वल्त में जा रहा है 12th appearing है तो वो जiete मेंहीज के एकजाम अपने 12th appearing में दे सकता है पहली बार पहला अटेम्ट स का होता है जब वो ट्वल्त में 12th road exam देने वाला है तब दे सकता है, एक बार उसके बाद ड्रॉप लेके दे सकता है और एक बार उसके बाद भी ड्रॉप लेके यानि J.E.M.S का जो एकजाम है, इस्टूडेंट अपने academic year में तीन बार दे सकता है पहला attempt होता है उसके 12th boot के appearing में, second attempt होता है 12th boot के बाद एक बार ड्रॉप लेके और third attempt होता है उसके बाद भी एक बार ड्रॉप लेके अगर हम advanced की बाद करें तो advanced का जो paper है student दो बार दे सकता है, एक बार 12th के साथ और एक बार ड्रॉप लेके इस तरीके से student अपने academic year में J.M.A.S के exam तीन बार दे सकता है और advanced के exam दो बार दे सकता है